Hello friends, this is S P Singh and welcome to smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे DElEd 1st Semester में आपके 8 सब्जेक्ट हैं, जिसमें से जो आपका पेपर नंबर 3 है यह टीचिंग ऑफ SCIENCE है, यानी कि विज्ञान का पेपर है। और बाकी जो पेपर फर्स्ट है, सेकंड है, क्लासेस कंटिन्यू है। यदि आपने नहीं देखा है तो उन प्लेलिस्ट पूरी बनी हुई है, आप वहां से क्लासेस को देख सकते हैं। और जो आपकी विज्ञान की क्लास है, इसकी एक क्लास हो चुकी है, आज एक क्लास नंबर आपकी सेकंड रहेगी। बिल्कुल बिल्कुल शुरू से, जीरो से, बहुत आसान शब्दों में हम शुरू कर रहे हैं। ओके, चलिए, तो जो फर्स्ट क्लास हमारी हुई थी उसमें हमने सजीव वस्तुओं को समझा था। सजीव वस्तुएं क्या होती हैं, इनके लक्षण क्या होते हैं, एंड निर्जीव वस्तुएं, नॉन लिविंग थिंग्स क्या होती हैं, सजीव और निर्जीव में प्रॉपर अंतर को समझ लिया था। आज हम बात करेंगे प्राकृतिक वस्तुओं की, नेचुरल थिंग्स की, ह्यूमन थिंग्स की। प्राकृतिक वस्तुएं क्या होती हैं, मानव निर्मित वस्तुएं क्या होती हैं, इनको हम डिटेल में समझते हैं। प्यारे दोस्तों, अगर मैं जनरली बात करूं तो आप रोज अपने एटमॉस्फेयर में अलग-अलग तरह की चीज़ें देखते हैं। जैसे आप अपने पास में मेज, कुर्सी, अलमारी, गिलास, बाल्टी, है ना, अपने एटमॉस्फेयर में हरे पेड़ पौधे, है ना, हवा, पानी, जीव जंतु, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स एंड नदी, तालाब, झरने, वन, जंगल, सब कुछ देखते हैं आप। इसमें से कुछ चीज़ें जो हमें प्रकृति से प्राप्त होती हैं, ठीक है, और कुछ ऐसी चीज़ें जिनको मनुष्य ने अपनी आवश्यकता के हिसाब से बनाया है। ओके, इनमें क्या है कि कुछ प्राकृतिक है और कुछ मानव निर्मित हैं जिनको मनुष्य ने बनाया है। जो और जो हमें प्रकृति से प्राप्त होती हैं वो प्राकृतिक वस्तुएं हैं। प्राकृतिक वस्तुएं क्या होती हैं? जो वस्तुएं हमें प्रकृति से प्राप्त होती हैं, जो नेचर से प्राप्त होती हैं और जिनमें हम किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं कर सकते, उनमें हम कोई बदलाव नहीं कर सकते, अर्थात प्रकृति के द्वारा यह जैसे उत्पन्न होती हैं उनका हम उसी रूप में प्रयोग करते हैं। प्रकृति अच्छा, हम ऐसे भी तो कह सकते हैं कि प्रकृति जिन वस्तुओं को हमें निःशुल्क प्रदान करती है, हमसे कोई शुल्क, कोई पैसा प्रकृति नहीं लेती, और जिनका प्रयोग हम उनमें बिना कोई परिवर्तन किए कर सकते हैं, वही प्राकृतिक वस्तुएं या प्राकृतिक संसाधन कहलाती हैं। जिनमें जो हमें प्रकृति से प्राप्त होती हैं उसके बदले में प्रकृति हम हमसे कुछ नहीं लेती है और उनका प्रयोग हम उसमें बिना कोई परिवर्तन किए ही कर सकते हैं। वो चीजें क्या है? प्राकृतिक वस्तुएं हैं, ठीक है। और कुछ प्राकृतिक संसाधनों का प्रयोग हम निःशुल्क कोई भी मूल्य दिए बिना कर सकते हैं, ये वस्तुएं प्राकृतिक संसाधन कहलाती हैं। जैसे क्या-क्या प्रकृति में प्राकृतिक संसाधन है, जैसे मिट्टी है, पेड़ पौधे हैं, आपके सूर्य चंद्रमा है ना, और आपके खनिज चीजें आ जाती हैं, और यही सब चीजें हमारी प्राकृतिक हैं। अब इसमें उदाहरण के तौर पर और आगे बढ़ते हैं तो बात करेंगे हवा या वायु।
जिस पर हमारा जीवन निर्भर करता है, एक मुफ्त प्राकृतिक संसाधन है, है ना। वो यदि हमें ना मिले तो हमारा जीवन क्या हो जाएगा? असंभव हो जाएगा। हमारा जीवन क्या हो जाएगा? असंभव हो जाएगा। इम्पॉसिबल है life without air, without air life is impossible. So कितनी मूल्यवान चीज हमें फ्री में निःशुल्क प्रकृति से मिल रही है, जिसका प्रयोग हम सांस लेने के लिए करते हैं। पेड़ पौधे भी प्राकृतिक संसाधन है, हमें प्रकृति ने दिए हैं। पेड़ पौधों से हमें फल, फूल, सब्जी, ये सब चीज़ें प्राप्त होती हैं और इनके बिना भी जीवन नहीं चल सकता। इन्हीं से हमें खनिज पदार्थ, हमारा पेट इसी से भरता है। पेड़ पौधों का प्रयोग हम औषधि और दवाइयों को बनाने के लिए भी करते हैं, दवाइयाँ बनती हैं। पेड़ों को काटकर इसकी लकड़ी का प्रयोग हम फर्नीचर, जिस पर आप बैठते हैं, टेबल, कुर्सी आपकी, है ना, और बहुत सारी चीज़ें, आपका मेज है, कुर्सी है, पलंग है, इन सभी चीज़ों को बनाने के लिए हम पेड़ पौधों का यूज़ करते हैं। लकड़ी बनाने में भी काम आ रहा है, दवाइयाँ बनाने के भी काम आ रहा है। ओके, और मृदा यानी कि मिट्टी जो है वह भी एक निःशुल्क प्राकृतिक संसाधन है, ठीक है, जिसका प्रयोग हम घर बनाने के लिए या मिट्टी के बर्तन बनाने के लिए मिट्टी का प्रयोग करते हैं। और झील है, नदी या तालाब का पानी भी एक निःशुल्क संसाधन है। ओके, इसके बदले में हमसे कोई शुल्क नहीं लिया जा रहा है, जिसका प्रयोग हम बिना परिवर्तन या संशोधन किए कर सकते हैं। अच्छा, इसमें भी अगर बात करें तो जो प्राकृतिक वस्तुएं हैं इनको हम दो भागों में बांट सकते हैं। कौन-कौन से? एक तो वो चीज़ें हो गई जो समाप्त होने वाली हैं और दूसरी वो चीज़ें हो गई जो समाप्त नहीं होने वाली हैं। समाप्त होने वाली चीज़ें कौन-कौन सी हैं? समाप्त होने वाली चीज़ें आपके वन दिए तो प्रकृति ने है, जंगल दिया तो प्रकृति ने है, लेकिन वन नष्ट होते जा रहे हैं। और समाप्त होने वाली चीज़ें आपके जीव जंतु पैदा होते हैं, समाप्त हो जाते हैं। ओके, एंड बाकी जो खनिज चीज़ें हैं, कोयला, पेट्रोलियम है, ये सब चीज़ें समाप्त होने वाली हैं। समाप्त ना होने वाली वायु, एयर, कभी भी समाप्त नहीं हो सकती, मिट्टी कभी समाप्त नहीं हो सकती, और प्रकृति से जो हमें ऊर्जा मिल रही है वह कभी समाप्त नहीं हो सकती। तो ये चीज़ें हैं जो समाप्त न होने वाली और समाप्त होने वाली हैं। तो इस तरीके से प्राकृतिक वस्तुएं हैं जिनको हमने समझ लिया। आगे बढ़ेंगे तो मानव निर्मित वस्तुओं को समझेंगे, ऐसी चीजें जिसको मनुष्य ने बनाया है। मानव निर्मित क्या, मानव निर्मित वस्तुएं क्या होती हैं? मानव निर्मित वस्तुएं वो होती हैं जिनका निर्माण मनुष्य के द्वारा स्वयं अपनी बुद्धि और कौशल के प्रयोग द्वारा किया जाता है। जिनका निर्माण यानी कि जिसको मनुष्य ने अपनी बुद्धि लगा करके, अपने स्किल्स का प्रयोग करके खुद मनुष्य ने बनाया है, वह मानव निर्मित वस्तु हो गई। पेड़ पौधा प्राकृतिक तो है, लेकिन उससे मेज बनाने का काम किसने किया? मनुष्य ने किया। तो जो मेज हो गई वो मानव निर्मित हो गई। जिस लकड़ी से बनी है वो लकड़ी प्राकृतिक थी, लेकिन मेज मानव ने बनाई अपनी बुद्धि और अपनी स्किल का प्रयोग करके। कंप्यूटर चीज, जो कंप्यूटर है यह क्या है? मानव निर्मित है। मकान, गाड़ी, साइकिल, कपड़ा, कांच, प्लास्टिक, चार्ट, मॉडल, ये सब चीज़ें मनुष्य ने अपनी बुद्धि, अपने कौशल, अपनी आवश्यकता के हिसाब से इन चीज़ों को बनाया। अपना काम आसान करने के लिए कंप्यूटर बनाया, अपने रहने के लिए मकान बनाया, है ना, और साइकिल, कपड़ा, अपने अपनी अपनी आवश्यकता के हिसाब से मनुष्य ने चीज़ों को बनाया है। जैसे प्लास्टिक की अगर बात करें इसमें, तो आजकल हमारे दैनिक जीवन की वस्तुएं प्लास्टिक से बनने लगी हैं, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें प्लास्टिक की बनने लगी हैं, है ना। प्लास्टिक वे पदार्थ होते हैं जिन्हें आसानी से सांचे में ढालकर किसी भी वांछित आकृति में ढाला जा सकता है। यानी कि प्लास्टिक जो है, हम जिस प्रकार का शेप चाहते हैं, जिस प्रकार की आकृति की कोई चीज़ बनाना चाहते हैं, ये उसमें आसानी से गर्म करके इसको ढाला जा सकता है और फिर उसी सांचे के अकॉर्डिंग हम चीज़ बना सकते हैं। रासायनिक रूप से प्लास्टिक उच्च अणुभार वाला असंतृप्त असंतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है। ओके, और जैसे इसमें कौन-कौन सी चीज़ें प्लास्टिक से बन रही हैं, प्लास्टिक में आपका कुर्सी, मेज़, स्टूल, पॉलीबैग, है ना, सबसे अधिक प्रयोग होने वाला पॉलीबैग, ये सब चीज़ें प्लास्टिक प्लास्टिक से बन रही हैं। प्लास्टिक से बनी पॉलीथीन थैलियों का आज सबसे अधिक प्रयोग हो रहा है। ओके, अब प्लास्टिक के भी कुछ प्रकार होते हैं। क्या-क्या प्रकार? एक तो थर्मोप्लास्टिक होता है। थर्मोप्लास्टिक जो है, जो प्लास्टिक पदार्थ दोबारा गर्म करने पर मुलायम हो जाते हैं। समझिए बात को, जो प्लास्टिक पदार्थ दोबारा गर्म करने पर मुलायम हो जाते हैं और किसी भी वांछित आकृति में बार-बार ढाले जा सकते हैं। हम जब चाहें तब उसको जो है गर्म करके अलग प्रकार का शेप दे करके नई चीज़ बना सकते हैं, उसे हम थर्मोप्लास्टिक कहते हैं। जैसे पॉलीविनाइल हो गया, क्लोराइड हो गया। फिर दूसरा होता है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक जो होती है, वे प्लास्टिक पदार्थ वे प्लास्टिक पदार्थ जो एक बार किसी आकृति में ढाल दिए जाएं तो दोबारा गर्म करने पर मुलायम नहीं होते, उन्हें हम थर्मोसेटिंग प्लास्टिक कहते हैं। जैसे आपकी यूरिया है, बैकलाइट है। ओके, तो ये क्या है? प्लास्टिक। प्लास्टिक क्या है? मानव निर्मित है। ठीक है, आप प्लास्टिक, उपयोगी प्लास्टिक के उदाहरण जैसे आपकी पॉलीथीन हो गई, पॉलीविनाइल क्लोराइड हो गया, टेफ्लॉन हो गया, पॉलीप्रोविलीन हो गया, ये उपयोगी प्लास्टिक के उदाहरण है। साबुन क्या है? मानव निर्मित चीज है, है ना। और वनस्पति तेल या वसा की अभिक्रिया कास्टिक सोडा या कास्टिक पोटास से करते हैं। वनस्पति तेल या वसा की अभिक्रिया जो है वो हम कास्टिक सोडा या फिर कास्टिक पोटास से करते हैं। तो इन उच्च वसी अम्लों से सोडियम और पोटेशियम लवण प्राप्त होते हैं, इन्हीं लवणों को साबुन कहा जाता है। ये आपका मानव निर्मित वस्तुओं के अंतर्गत ये टॉपिक दिया हुआ है। वसा और तेल जिसकी अभिक्रिया हम क्षार के साथ कराएंगे तो हमें उच्च वसी अम्ल के लवण, साबुन प्लस ग्लिसरीन प्राप्त होगा। साबुन बनाने की अलग-अलग प्रकार की विधियों से साबुन तैयार किया जाता है। जैसे इसमें पहली तो ठंडी विधि है। जो ठंडी विधि है अच्छा, साबुन भी कई प्रकार के होते हैं। साबुन कितने प्रकार के, जैसे कठोर साबुन हो गया, मृदु साबुन हो गया, पारदर्शक साबुन हो गया, कार्बोलिक साबुन हो गया, अलग अलग प्रकार के साबुन बनाए जाते हैं। बनाने की जो विधि है उसमें ठंडी विधि आ गई आपकी। इस विधि में लोहे का जो बर्तन होता है उसमें सोडियम डाइऑक्साइड का ठंडा प्रबल विलयन लाई मिला देते हैं। इसमें साधारण साबुन बन करके तैयार होता है। फिर आपका गर्म साबुन, गर्म विधि के माध्यम से साबुन बनाया जाता है। जो गर्म विधि होती है, जो गर्म विधि है, इस विधि के द्वारा उत्तम कोटि का साबुन बनाया जाता है। अच्छी क्वालिटी का साबुन गर्म विधि से बनाया जाता है। लोहे के बर्तन में तेल या वसा को गर्म कर लेते हैं। गर्म तेल में लाई की आवश्यक मात्रा धीरे धीरे डालते हैं जितनी जरूरत होती है। मिश्रण जब गाढ़ा हो जाता है तो NaCl का संतृप्त विलयन मिला देते हैं। इससे साबुन विलयन के ऊपर तैरने लगता है। इसमें मैदा, विरोजा, उचित रंग, सुगंधित पदार्थ मिलाते हैं और ठंडा करने पर बट्टियों के रूप में इसको काट लिया जाता है। तो ये गर्म विधि से साबुन तैयार होता है। अच्छा साबुन क्या है? अच्छे साबुन की कुछ क्वालिटीज होती हैं। जो अच्छा साबुन होता है वो चिकना, मुलायम होना चाहिए, साबुन में क्षार नहीं होना चाहिए, त्वचा को नुकसान ना पहुंचाए। ओके, अब इसके बाद जैसे और भी चीज़ें हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो हम लोग डिस्कस करेंगे। जैसे कंप्यूटर है। कंप्यूटर क्या है? मानव निर्मित वस्तु है, जिसको कंप्यूटर जो है यह मनुष्य के काम को बहुत आसान कर देता है। अच्छा प्यारे दोस्तों, हम आपको बताते चलें कि हम पेड कंटेंट भी प्रोवाइड कराते हैं। पेड कंटेंट का मतलब होता है कि आपको कुछ फीस पे करनी होती है एंड आपके जो आठ सब्जेक्ट हैं, आठ सब्जेक्ट का कंप्लीट कंटेंट आपको प्रोवाइड कराया जाता है। और जो हमारे नोट्स होते हैं ये पीडीएफ फॉर्म में व्हाट्सएप पे प्रोवाइड प्रोवाइड कराए जाते हैं, जिसमें हम आपको कम आ, कम से कम शब्दों में, आसान से आसान शब्दों में और पिक्चर्स के माध्यम से आप इन टॉपिक्स को समझ पाएंगे और अपना एग्जाम में बेहतर कर पाएंगे। तो यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो आप हमारा नो हमारे ये नोट्स ले सकते हैं। इन नोट्स को पढ़ करके आप बहुत आसान तरीके से चीज़ों को समझ पाएंगे और एग्जाम में उसको उसी तरीके से लिख पाएंगे, जिससे आप बेहतर मार्क्स गेन कर पाएंगे। तो यदि आप इंटरेस्टेड हैं तो हमें इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हैं, nine six two eight one eight two six four nine, जिसमें आपको एट सब्जेक्ट के कंप्लीट नोट्स मिलेंगे टॉपिक वाइज। आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स दिए जाएंगे, आपको क्वेश्चन आंसर दिए जाएंगे, जिसमें क्वेश्चन आंसर में आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे, आपके अति लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे और लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे। तीन फॉर्मेट में आपका पेपर आता है, उसी के हिसाब से आपको आपको क्वेश्चन आंसर दिए जाएंगे। तो आपको complete content according to syllabus, topic wise, previous year question papers, question answer, everything, सब कुछ आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। और उसके लिए आपको कुछ फीस पे करनी होगी। उसके बाद नोट्स पीडीएफ फॉर्म में व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करा दिए जाते हैं। जो नंबर है यहाँ पे आप व्हाट्सएप मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। बहुत ही बेस्ट क्वालिटी के नोट्स नोट्स रहेंगे जिनके जिन्हें पढ़ करके आप बहुत अच्छा कर पाएंगे।
आते हैं टॉपिक पे, कंप्यूटर की बात कर रहे थे जो कि मानव निर्मित वस्तु है। कंप्यूटर भी एक मानव निर्मित वस्तु या यंत्र है। मानव ने गणना संबंधी बड़े आंकड़ों के संरक्षण के लिए, जो बड़े-बड़े आंकड़े हैं, जो डाटा है, उसको कलेक्ट रखने के, उसको संग्रह करने के लिए, संरक्षण करने के लिए, बचाकर रखने के लिए इस युक्ति का निर्माण किया था। ये एक ऐसी मानव निर्मित वस्तु है जिसका व्यावहारिक जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में अधिक प्रयोग किया जा रहा है। आज तो पहले बड़े-बड़े कंप्यूटर होते थे, आज तो आप हाथ में कंप्यूटर लिए घूम रहे हैं, आपका फ़ोन भी एक तरीके से कंप्यूटर ही है। कंप्यूटर शब्द की जो उत्पत्ति है वो अंग्रेजी के शब्द कंप्यूट से हुई है, जिसका अर्थ होता है गणना करना। कंप्यूटर एक स्वचालित और असीम उद्देश्यों वाली ऐसी इलेक्ट्रॉनिक युक्ति है जिसके माध्यम से एक साथ कई काम किए जा सकते हैं। बस इतना सा इसमें आपको बताना है, क्योंकि यह मानव निर्मित वस्तु है और बाकी कंप्यूटर आपका पूरा एक सब्जेक्ट है, उसमें हम इसको विधिवत तरीके से समझेंगे। प्राकृतिक और मानव निर्मित वस्तुओं का वर्गीकरण। प्राकृतिक वस्तुएं क्या हैं? नदी, पहाड़, वायु, पेड़, फल, फूल, पौधे, झरने, है ना। मानव निर्मित वस्तुएं मकान, सड़क, बल्ब, गाड़ी, वायुयान, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स, है ना, टेबल, कुर्सी, मेज, घर की चीजें, ये सभी मानव निर्मित वस्तुएं हैं। तो हमने मानव निर्मित और प्राकृतिक वस्तुओं को विधिवत तरीके से समझ लिया। अब हम बात करते हैं पौधे और जंतु की, प्लांट एंड एनिमल की। देखिए, पौधे मानव जीवन का अभिन्न अंग हैं और कह सकते हैं कि बहुत महत्वपूर्ण है ये, है ना। पौधे जो है वो मानव के लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं। पौधे और मानव एक दूसरे से कनेक्ट हैं। पौधों के बिना, पेड़ पौधों के बिना मानव जीवन का जो अस्तित्व है वो लगभग समापन की ओर चला जाएगा, क्योंकि पौध-, पेड़ पौधों से ही हमें ऑक्सीजन मिलती है जो कि हमारी लाइफ है। पौधों के बिना मानव जीवन संभव नहीं है, बिल्कुल इम्पॉसिबल है कुल मिलाकर के, क्योंकि ये जीवन का मूल आधार है। जो जीवन का मूल आधार कौन है? पेड़ पौधे। भाई इन्हीं से हमें ऑक्सीजन मिलती है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पौधे ऑक्सीजन देते हैं और यही ऑक्सीजन हमें वातावरण से प्राप्त होती है, जो हमारे जीवन का मूल आधार है। पौधे और जंतु पूरी तरह से जीवों के अलग-अलग रूप हैं। पौधे और जंतु, पौधे भी जन, पौधे जो हैं यह भी जीव हैं और जो बाकी जो जानवर हैं वो तो जीव हैं ही। तो पौधे और जंतु पूरी तरह से जीवों के अलग-अलग रूप हैं। ये भी जीव हैं, ये भी जीव हैं, लेकिन दोनों का रूप अलग है और उनके पास अपना अलग-अलग अस्तित्व भी है। दोनों के बीच का जो अंतर है वो कोशिकीय स्तर तक गहरा जाता है। पौधे और जंतु कई तरह से एक दूसरे से भिन्न भी होते हैं। देखिए, अब इसमें आगे बढ़ें तो पौधों और जंतुओं में कुछ समानताएं होती हैं। क्या समानताएं होती हैं समझते हैं। पौधे और जंतु परस्पर इतने निर्भर हैं कि एक दूसरे के बिना इनका जीवन संभव नहीं है। इनमें कुछ समानताएं पाई जाती हैं। क्या समानताएं पाई जाती हैं? देखिए, नंबर एक तो वृद्धि, जंतुओं और पौधों में वृद्धि होती है। भाई जीव जंतु हैं उनमें वृद्धि हो रही है, वो भी ग्रो कर रहे हैं और पेड़ पौधे भी ग्रो कर रहे हैं, तो ये दोनों में समानता हो गई। समय के साथ साथ वे बड़े होते हैं। जीव जंतु जानवर भी समय के साथ बड़े हो रहे हैं और पेड़ पौधे भी समय के साथ बड़े होते जाते हैं और दोनों में वृद्धि होती है, दोनों में यह समानता है। आकार की बात करें तो जंतुओं का आकार निश्चित अवस्था में ही फैलता है, जबकि पौधों का आकार विशाल रूप ले लेता है। जंतुओं का आकार एक निश्चित अवस्था होती है, उसके बाद उनका जीवन चाहे 10-20 साल आगे हो, लेकिन उसमें इंच भर भी फर्क नहीं पड़ता। जो एक निश्चित अवस्था है वहीं तक उनका आकार फैलता है। लेकिन जो पौधा, जो पेड़ है, वह जितना पुराना होता जाएगा उतना ही उसका विशाल रूप होता चला जाएगा। तो इस जो तो जो पौधे, जो पेड़ होते हैं, उनका जो आकार है वो विशाल रूप ले लेता है। श्वसन क्रिया की बात करें तो पौधे श्वसन क्रिया के फलस्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं। जो पौधे हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं, जबकि जो जीव जंतु हैं वो इसी ऑक्सीजन को ग्रहण करते हैं जिसे पेड़ पौधे छोड़ रहे हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं जिसे पेड़ पौधे ग्रहण करते हैं। भोजन की अगर बात की जाए तो जीव जंतु प्राकृतिक पदार्थों को भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं जो प्रकृति से, जो प्रकृति ने दिए हैं, जबकि पौधे पृथ्वी में उपस्थित खनिज लवणों और खाद्य पर निर्भर रहते हैं। अगर पानी की बात की जाए तो जंतुओं और पौधों को अपने जीवन काल को बढ़ाने के लिए पानी की अधिक से अधिक आवश्यकता होती है। जंतुओं को भी पानी की आवश्यकता होती है, जीवों को, मनुष्य को भी पानी की आवश्यकता है, पेड़ पौधों को भी पानी की आवश्यकता है। यदि पेड़ पौधों को पानी ना मिले तो वो मर जाते हैं, यानी कि सूख जाते हैं। ठीक है, तो उन्हें भी पानी की आवश्यकता होती है, इसीलिए उनकी जड़ें, पेड़ पौधों की जड़ें भी गहरी जाती हैं, पेड़ों की जड़ें, क्यों? ताकि वो गहराई से पानी खींच करके ला सकें। मानव के लिए आवश्यकता, जीव जंतु तथा पौधे दोनों ही मनुष्य के लिए अत्यधिक उपयोगी हैं। पौधों से खाद्य पदार्थ, इमारती लकड़ी आदि वस्तुएं प्राप्त होती हैं और जीव जंतु भी मनुष्य के लिए खाद्य रूप में प्रयोग किए जाते हैं। जो जीव जंतु होते हैं उन्हें मनुष्य भोजन के रूप में प्रयोग करता है, खाता है। जैसे मुर्गा मुर्गा है, बकरा है, बहुत सारी चीज़ें लोग खाते हैं। ठीक है, रोग की अगर बात करें तो जंतुओं और पौधों को रोग लगते हैं। अधिक रोग फैलने से ये दोनों ही नष्ट हो जाते हैं, चाहे वो पेड़ पौधे हों या फिर जीव जंतु हों, दोनों में समानता हो गई। अगर बात करें कि पौधों और जंतुओं में अंतर क्या है तो अंतर भी समझ लेते हैं। ठीक है, चलिए अंतर की बात करते हैं पौधों और जंतुओं में क्या अंतर होता है, अगर आपसे पूछ ले एग्जाम में। पौधों में ऊपर की वृद्धि होती है, ये काफी ऊंचाई तक बड़े हो जाते हैं, जबकि जंतु जो होते हैं, जंतु कुछ ऊंचाई तक ही बड़े होते हैं। आप मानव हैं, ठीक है, तो आपकी जो ऊंचाई है वो एक निश्चित निश्चित है कि कहाँ तक आपकी ऊंचाई जाएगी, पाँच पॉइंट कितनी जाएगी, छः कितनी जाएगी, बस इससे ऊपर नहीं जाएगी। ओके, तो यहाँ पे जो पौधे होते हैं, जो पेड़ होते हैं, उनकी वृद्धि होती है, मनुष्य की भी, जीव जंतुओं की भी वृद्धि होती है, लेकिन ऊंचाई की बात की जाए तो पेड़ जो है इनकी ऊंचाई बहुत अधिक हो जाती है, जबकि बाकी जंतुओं की ऊंचाई लिमिट रहती है। पौधों और जंतुओं में संवेदना शक्ति होती है, जीवों में संवेदना शक्ति अधिक होती है, ये उसको प्रकट कर सकते हैं, जबकि पौधे अपनी संवेदना शक्ति को प्रकट नहीं कर पाते, जबकि होती है संवेदना, प्रकट नहीं कर पाते बेचारे। पौधे प्रकाश की उपस्थिति में ही बढ़ते हैं। अगर जहां पे कोई पेड़ पौधा, कोई पौधा है, उसको यदि सूर्य का प्रकाश ना मिले तो वो ग्रो नहीं करेगा। प्रकाश की उपस्थिति में ग्रो करते हैं, जबकि जीव के लिए प्रकाश की आवश्यकता नहीं पड़ती है। जीव अपने भोजन के लिए पौधों का उपयोग करते हैं, जबकि पौधे अपने भोजन के लिए जीवों का उपयोग नहीं करते। पौधे एक ही स्थान पर स्थिर रहकर बड़े होते हैं, एक जगह जहां उन जहां वो उनका जर्मिनेशन हुआ, जहां वो पैदा हुए, वहीं पर वो वर्षों तक खड़े रहते हैं, जबकि जंतु जो है वो गति अवस्था में चल करके बड़े होते हैं। एक पोयम थी पहले जब हम लोग छोटे थे पढ़ा करते थे, अगर पेड़ भी चलते होते कितने मजे हमारे होते, है ना, एक पोयम होया करती थी, हुआ करती थी पहले। तो इस तरीके से पौधों पर ऋतु परिवर्तन का प्रभाव पड़ता है। जो पौधे होते हैं, ऋतुएं आती हैं, इनके पत्ते झड़ते हैं, फिर से नए पत्ते निकलते हैं, पेड़ पौधे बड़े सुंदर हरे भरे निकल लगते हैं, जबकि जंतुओं पर इनका कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो ये इनमें अंतर और समानता थी। अब बात करते हैं जंतुओं और वनस्पतियों में जो वातावरणीय अनुकूलन होता है, environmental adaptation in animals and plants, इसको समझिए। इसको समझने के बाद फिर जो है हम क्या करेंगे, ये क्लास हमारी एंड हो जाएगी, फिर चैप्टर टू आ जाएगा जिसको हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। जंतुओं और वनस्पतियों में वातावरणीय अनुकूलन को समझते हैं। देखिए, प्रत्येक जीवधारी ऐसे आवास में रहना पसंद करता है जो उसकी सभी अथवा अधिकतर आवश्यकताओं की पूर्ति कर सके, है ना। कोई भी जीवधारी हो, चाहे वो जीव जंतु हो या मानव हो, ओके, वो ऐसी जगह रहना चाहता है, ऐसी जगह अपना घर बनाना चाहता है जहां उसको खाने के लिए भोजन मिल सके, उसको पीने के लिए पानी मिल सके, है ना, अच्छी खासी उसे हवा हवा मिल सके, है, और इस तरीके से उसकी सभी आवश्यकताएं, या कह सकते हैं कि अधिक से अधिक उसकी आवश्यकताएं जहां पूरी हो सकें वहां वो रहना पसंद करता है। अच्छा, हम लोग भी अपना घर बदल लेते हैं, है ना। मान लीजिए अगर कहीं जॉब लग गई बाहर तो वहां जाकर के रहने लगते हैं क्योंकि वहां हमारी आवश्यकताएं पूरी हो रही हैं। या दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से भी जहां हमें सही लगता है, हमें अपने अकॉर्डिंग समाज या अपना अनुकूलन जहां दिखाई देता है, हम वहां रहना पसंद करते हैं। अर्थात कोई भी जीव जाति यदि सफलतापूर्वक बने रहना चाहती है तो उसे अपने आवास की परिस्थितियों एवं उनमें होने वाले परिवर्तनों के साथ पूर्ण सामंजस्य स्थापित करना आवश्यक है। जो भी परिवर्तन हो रहे हैं वो आपको एक्सेप्ट करने होंगे, उसके साथ आपको एडजस्ट करना होगा, अन्यथा वह समय के साथ समाप्त भी हो जाएगा। ऐसा करने के लिए समय-समय पर जीवधारियों को अपनी रचना एवं एक्टिविटीज़ में अनेक परिवर्तन लाने पड़ते हैं। इसे ही अनुकूलन कहते हैं। यानी कि समाज के साथ अपने आप को ढाल लेना अनुकूलन है, वातावरण के साथ अपने आप को ढाल लेना अनुकूलन है। यदि हम बदलती परिस्थितियों के अनुसार नहीं बदले तो समय हमको बदल देगा, यानी कि हमें नष्ट कर देगा, हम नष्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो इसी को एडॉप्टेशन कहा जाता है, इसी को अनुकूलन कहा जाता है। अनुकूलन के कुछ उदाहरण हैं, जैसे मरुस्थलीय जो चूहे हैं ये मैदानी चूहों की अपेक्षा मरुस्थल में अच्छी प्रकार से रह सकते हैं। मरुस्थल में ऊंट अन्य जानवरों की अपेक्षा अधिक सुगमता से रह सकता है क्योंकि वहाँ का उसको एटमॉस्फेयर मिल रहा है, वो उसके साथ अनुकूलन कर रहा है। पक्षी आकाश में, मछलियाँ पानी में रहने के लिए अनुकूलित होती हैं। मछलियों, मछलियाँ आकाश में नहीं रह सकती और पक्षी पानी में नहीं रह सकते। ठीक है, विभिन्न प्रकार की अनुकूलताएं होती हैं। जीवधारियों में दो प्रकार की अनुकूलताएं होती हैं, एक तो संरचनात्मक अनुकूलन, दूसरा होता है क्रियात्मक अनुकूलन। एक एक करके समझ लीजिए। जो संरचनात्मक अनुकूलन होता है, जब किसी जीवधारी के शरीर की रचना में कुछ ऐसे परिवर्तन हों जिनसे उस जाति का अपने आवास में रहने में अधिक सुविधा हो, इसे संरचनात्मक अनुकूलन कहते हैं। जैसे पक्षियों में उड़ने के लिए पंख विकसित होना। जब किसी जीवधारी, जीवधारी के शरीर की रचना में कुछ ऐसे परिवर्तन हो, कुछ ऐसे बदलाव आ जाएं जिनसे उस जाति का अपने आवास में जहां वो रह रहा है वहां रहने के लिए अधिक सुविधा हो, इसी को संरचनात्मक अनुकूलन कहते हैं। पक्षियों में उड़ने के लिए पंख डेवलप हो जाते हैं। जैसे क्रियात्मक जो होता है, जब किसी जीवधारी की शारीरिक क्रियाओं में कोई ऐसी विशेषता आ गई हो या ऐसे परिवर्तन हो गए हों जिनसे उसे अपने आवास में रहने और फैलने फूलने में अधिक सहयोग मिले, तो इसे क्रियात्मक अनुकूलन यानी कि एक्टिविटी के माध्यम से वो अपने आप को उसके अनुकूल कर रहा है, इसे क्रियात्मक अनुकूलन कहते हैं। जैसे मरुस्थलीय चूहों को कम पानी की आवश्यकता होना, क्योंकि मरुस्थल में पानी भी कम मिल रहा है, उन्हें पानी की आवश्यकता भी कम है, ये क्रियात्मक अनुकूलन है। जंतुओं में, अच्छा अब देखिए क्रियात्मक अनुकूलन में हमारा वातावरणीय अनुकूलन भी आता है। कैसे?
इसको समझते हैं। जंतुओं में वातावरणीय अनुकूलन। सभी जंतु वातावरण में होने वाले परिवर्तन से प्रभावित होते हैं। भाई वातावरण में जो भी एटमॉस्फेयर में चेंजेस हो रहे हैं उनका हम पर प्रभाव पड़ता है, चाहे वो प्रत्यक्ष रूप से हो या अप्रत्यक्ष रूप से, एवं उसी परिवर्तन के अनुसार अपने को परिवर्तित करते हैं। उदाहरण के तौर पर महान जीव वैज्ञानिक डार्विन के अनुसार जब सूखा पड़ा और घास सूख गई तो अपना जीवन बचाने के लिए जिराफ को वातावरण के अनुकूल होना पड़ा, यानी कि पेड़ पौधों की पत्तियां खाने के लिए गर्दन उठानी पड़ती थी, इसी कारण उनकी गर्दन लंबी हो गई। ये क्या हुआ? ये वातावरण के साथ जिराफ ने अनुकूलन किया। ओके, अब आगे बढ़ते हैं। वनस्पतियों में वातावरण अनुकूलन, ये क्या है? वनस्पतियां भी वातावरण के अनुसार अपने को बदल लेती हैं। कैसे? नागफनी मरुस्थल में पानी की कमी के कारण पत्तियों को कांटों में बदल लेती है। जो नागफनी का पौधा होता है या मरुस्थल में जब पानी पूरा नहीं मिलता तो ये पत्तियों को कांटों में बदल लेती है, जिससे पानी का खर्च कम मात्रा में हो। तो ये हो क्या हो गया? वातावरणीय अनुकूलन हो गया। तो ये हमारा चैप्टर था जिसमें हमने समझ लीजिए पहले पूरी बात क्या क्या समझा। इसमें हमने जो है प्राकृतिक वस्तुएं समझी क्या होती हैं, फिर मानव निर्मित वस्तुओं को समझा कौन कौन सी मानव निर्मित वस्तुएं होती हैं, और प्राकृतिक मानव निर्मित वस्तुएं पौधे और जंतु को समझा, पौधे और जंतुओं में क्या समानता होती है, फिर पौधे और जंतुओं में क्या अंतर होता है, फिर जंतुओं और वनस्पतियों में वातावरण के हिसाब से अनुकूलन करना किस तरीके से आता है, ये हमने समझ लिया समझ लिया। अब जो नेक्स्ट क्लास होगी हमारी वो क्लास नंबर थ्री होगी और जिसमें हम चैप्टर सेकंड को डिस्कस करेंगे, ठीक है। और अगर आपने अभी तक हमारा ये कंटेंट, हमारे नोट्स नहीं लिए हैं तो आपको भागने भटकने की आवश्यकता नहीं है। आप फटाफट से हमें मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं और ये जो नोट्स आप देख रहे हैं सामने ये आप ले सकते हैं, जिससे आप बेहतर पढ़ाई कर सकते हैं और इससे बेहतर नोट्स आपको कहीं नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो नंबर हमारा ध्यान रखिएगा, सामने स्क्रीन पर है आपके नंबर, देखिएगा nine six two eight one eight two six four nine, जिसमें आपको आपको जो आठ आठ पेपर हैं आपके सभी के कंप्लीट नोट्स आपको प्रोवाइड करा दिए जाते हैं।